आप सभी को मेरा नमस्कार। दोस्तों, आज के वीडियो में हम देखेंगे IRDAI Grade A के पॉजिटिव और नेगेटिव। मैं दोनों पक्ष आपको ढंग से समझा दूंगा। हमने कल ही एक टॉपर स्टॉक डाला है, तो उसके अंदर तो उन्होंने पूरी प्रिपरेशन स्ट्रेटेजी अपनी शेयर की है। और जो भी सीरियस कैंडिडेट है उनको मैं स्पेशली सजेस्ट करना चाहूँगा कि फेज़ टू की स्ट्रेटजी मैंने उसके अंदर चैप्टर्स भी डाले हैं, तो फेज़ टू की स्ट्रेटजी जरूर देखे जाके, क्योंकि फेज़ वन तो कॉमन रहता है सबका, लेकिन फेज़ टू जो है वो इसका अलग तरीके से है। तो लिंक मैं उसका नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में शेयर कर दूंगा, आप वहां से जाके फेज़ टू की स्ट्रेटजी देख सकते हैं। इसी के साथ मैं आपको एक चीज़ और बताना चाहूँगा, क्योंकि IRDAI का नोटिफिकेशन जो है वो फ्रीक्वेंटली नहीं आता है। ये इसी बार हुआ है कि इनका कंसेक्यूटिवली दो ईयर के अंदर इनका नोटिफिकेशन जो है वो रिलीज हुआ है। अक्सर इस तरीके के जो इंश्योरेंस सेक्टर के नोटिफिकेशन होते हैं ये पाँच साल, छः साल, कई बार आठ आठ साल के अंदर रिलीज होते हैं। लेकिन इस बार आप लोगों की किस्मत अच्छी है कि इसका नोटिफिकेशन जो है वो कंटिन्यूस रिलीज हो रहा है दो साल से। तो जो भी बच्चे तैयारी करना चाह रहे हैं इस एग्जाम की, क्योंकि इसके कोर्सेज बहुत ज़्यादा आपको नहीं मिलेंगे, तो ixambee का नाम आप सभी ने सुना होगा। उनके यहाँ पे एक्स आर बी आई जो एक्स रेगुलेटरी बॉडीज के अंदर जो ए जी एम Officer की पोस्ट से जॉब से रिटायर हो चुके हैं, वो लोग उनकी फैकल्टी के अंदर हैं। तो अगर आप वहाँ पे अपना कोर्स परचेस करना चाहते हो और हमारा कूपन कोड कपल भी लगाएंगे तो आपको एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिलेगा। लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स और पिंड कमेंट में शेयर कर रहा हूँ, आपको वहां से जाके इसकी पूरी डिटेल मिल जाएगी। इस वीडियो के अंदर हम उनके पॉजिटिव और नेगेटिव इस जॉब के क्या रहते हैं वो दोनों देखेंगे और exam pattern पे भी थोड़ी सी चर्चा करेंगे इसके अंदर। देखो, सबसे खास बात इसके अंदर पॉजिटिव फैक्टर की जब हम देखते हैं तो इसके अंदर सबसे खास बात जो रहती है वो रहती है कि इनका जो exam pattern है वो स्पेशलिस्ट और जनरलिस्ट दोनों के लिए सेम रहता है। जैसे अगर कोई IT की पोस्ट से अगर अप्लाई करता है तो भी उसको वही एग्जाम देना पड़ेगा, सेम डे पे उसका एग्जाम होगा और वही पेपर पैटर्न रहेगा और उसी तरीके के क्वेश्चंस उससे पूछे जाएंगे। मतलब इसमें ऐसा नहीं है कि आपकी प्रोफेशनल नॉलेज जो है वो टेस्ट होगी। अब ये एक तरीके से नेगेटिव भी थोड़ा सा आ जाता है, क्योंकि कई लोग जैसे कोई IT के अंदर है या एक्चुरियल के अंदर है, जो अलग-अलग पोस्ट निकलती है, वो अपने प्रोफेशन में जो है वो ज़्यादा अच्छे तरीके से पेपर दे सकते हैं, क्योंकि जाहिर सी बात है जैसे कोई IT से अप्लाई करता है तो उसका इंश्योरेंस वाला पार्ट इतना स्ट्रांग नहीं रहता है। तो ये दोनों तरीके से आपके लिए बेनिफिट भी रहेगा और नेगेटिव भी रहेगा। ये डिपेंड करता है कि आपका नेचर किस तरीके का है। कई लोग IT से रहते हैं या फाइनेंस से रहते हैं, जिस भी फील्ड से रहते हैं, लेकिन उनका प्रोफेशनल इतना स्ट्रांग नहीं रहता है, केवल एक ग्रेजुएट उनके पास डिग्री आ जाती है। तो उनके लिए भी एक गोल्डन अपॉर्चुनिटी रहती है कि वो इसमें अप्लाई कर सकते हैं, क्योंकि उनके लिए जो exam pattern रहेगा वो सेम रहेगा। दूसरी इसके अंदर जो सबसे खास बात यह है कि आप एक से ज़्यादा पोस्ट के लिए भी अप्लाई कर सकते हो। जैसे कल जो हमने इंटरव्यू शेयर किया था, उन्होंने भी ये बताया था कि उन्होंने जनरलिस्ट और IT दोनों के लिए अप्लाई किया था, लेकिन पेपर उनका एक ही हुआ था और जब तक उनका फाइनल सिलेक्शन हो गया तब तक भी उनको ये पता नहीं पड़ा कि उनका जनरलिस्ट में सिलेक्शन हुआ है कि IT में सिलेक्शन हुआ है। वो एक मेरिट लिस्ट बनाते हैं और उसी बिहाफ पे सिलेक्शन लेते हैं। यहाँ तक कि उन्होंने बताया कि इंटरव्यू के अंदर भी उन्होंने IT के अंदर कोई बहुत ज़्यादा क्वेश्चंस मुझसे नहीं पूछे। जैसे जनरलिस्ट का इंटरव्यू रहता है उसी तरीके का इंटरव्यू रहा और एग्जाम के क्वेश्चंस वगैरह जैसा मैंने बताया कि पैटर्न पूरा सेम रहता है, सेम डेट पे एग्जाम रहता है। ऐसा नहीं है आपने अगर दो पोस्ट के लिए अप्लाई किया है तो आप दोनों पोस्ट के लिए आपका जो एग्जाम है वो पैटर्न जो है वो अलग-अलग रहेगा, वो सेम रहेगा, आपका एक ही एग्जाम आपको देना होगा। बाद में उनकी मेरिट लिस्ट बनती है, उसके बाद जब जॉब लगती तो वहां पे ये लोग बताते हैं नहीं बताते, अब इतनी इंटरनल चीज तो हमको नहीं पता कि जैसा आपको आईटी देंगे या जनरलिस्ट देंगे, लेकिन जैसा उन्होंने कल बताया कि पहले से हमको कुछ भी पता नहीं रहता है, केवल वहां पे जाके हमको एग्जाम देना होता है। अब यहाँ पे आप कई लोग ये पूछ सकते हो कि सर दो पोस्ट के लिए कैसे हम अप्लाई करें, मान लो किसी के पास सिंपल ग्रेजुएशन है, लॉ की या आईटी की जो भी पोस्ट निकली है उसकी स्पेशलाइज्ड डिग्री नहीं है तो वो एलिजिबल तो रहेगा ही नहीं, तो फिर आप केवल एक ही पोस्ट के लिए एलिजिबल रहेंगे। लेकिन अगर किसी के पास स्पेशलाइज्ड डिग्री है तो वो जनरलिस्ट के लिए भी अप्लाई कर सा-, कर सकता है और साथ में दूसरी पोस्ट के लिए भी अप्लाई कर सकता है। हाँ, ये जरूर है कि नोटिफिकेशन के अंदर जब मैंने देखा तो शायद फाइनेंस के अंदर कुछ ऐसा है इनका कि फाइनेंस वाले जो हैं वो शायद दूसरे से अप्लाई कर सकते हैं या नहीं कर सकते, वो थोड़ा जाके देखना पड़ेगा क्योंकि उसके अंदर जो पॉइंट है वो थोड़ा सा कंफ्यूजन वाला है। इसलिए जब आप अप्लाई करेंगे तो जो लोग फाइनेंस से अप्लाई करना चाहते हैं वो एक बार सेलेक्ट करके देखना उसके अंदर कि वो जनरलिस्ट के लिए अप्लाई करने दे रहा है या नहीं करने दे रहा है साथ में। इसी के साथ दूसरी चीज इसके अंदर ये है कि काफी बार बच्चों को ये तकलीफ रहती है कि उनको नॉलेज तो बहुत रहती है लेकिन उनके साथ दिक्कत ये रहती है कि उनका कॉन्फिडेंस जब वो, अ, सिस्टम के ऊपर बैठते हैं तो वो अपनी नॉलेज को ट्रांसफर नहीं कर पाते सिस्टम के अंदर वर्ड्स पे, क्योंकि हर एक का अपना एक कंफर्ट जोन होता है, क्योंकि उसके अंदर आपको टाइपिंग स्पीड भी अच्छी चाहिए होती है और आपकी प्रैक्टिस बहुत ज़्यादा होनी चाहिए। आरबीआई ग्रेड बी वगैरह में भी हमने कई बार देखा है जब फेज टू का, अ, टाइम आता है तो काफ़ी बच्चे बोलते हैं कि सर हमारा जो कॉन्फिडेंस है वो पेन पेपर पे तो आ जाता है लेकिन वहाँ जब हम लिखने जाते हैं कंप्यूटर के ऊपर तो वहाँ हमारा जो, अ, सिस्टम पे कॉन्फिडेंस है वो नहीं बन पाता है। IRDAI Grade A की सबसे खास बात यह है कि ये आपको पेन पेपर के अंदर भी एक बहुत अच्छा मौका दे रहा है, क्योंकि इसका जो फेज टू है वो पूरे तरीके से डिस्क्रिप्टिव होगा, ऑब्जेक्टिव नहीं होगा और पूरे तरीके से पेन पेपर मोड पे होगा। वहां पे आपकी वर्ड लिमिट जो है वो पहले से बता देंगे कि इतनी वर्ड लिमिट में आपको आंसर्स लिखना है। और उसके बाद जो है आपको जैसे एग्जाम होता है आपका, जो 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 लोग ग्रेजुएशन के एग्जाम देते हैं कॉलेज के अंदर, उसी तरीके से आपका एग्जाम होगा। जैसे आपको पांच क्वेश्चन दे दिए जाएंगे दस दस नंबर के, कि आपको तीन क्वेश्चन इसमें से अटेम्प्ट करने हैं, फिर उसी के बाद दूसरे क्वेश्चन दे दिए जाएंगे। तो ऐसे आपका जो है वो पूरा एग्जाम होगा। तो जिनकी पेन पेपर लिखने की राइटिंग है और खास करके जो बच्चे नए नए कॉलेज से निकलते हैं उनको लिखने की आदत बहुत ज्यादा रहती है, स्पीड बहुत अच्छी रहती है उनकी, तो उनके लिए भी एक गोल्डन अपॉर्चुनिटी है। और जो लोग यूपीएससी वगैरह की भी जो तैयारी करते हैं, अगर वो भी कई बार बैकअप के लिए अपने लिए दूसरी जॉब देखते हैं कि क्या पता सिलेक्शन हो या नहीं हो, उनकी तो एक तरीके से गोल्डन अपॉर्चुनिटी रहती है इसके अंदर कि वो इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। पेन पेपर मोड में इसका एग्जाम रहता है। इसी के साथ अगर हम दूसरी पॉजिटिव चीजों की बात करें तो देखो आप सबको पता है, Paridhi ने भी अपने चैनल पे वीडियो डाला ही है कि उसके अंदर जो जॉब प्रोफाइल रहती है, वर्क प्रोफाइल रहती है, फाइव डे वीक इनका रहता है, सैलरी अलाउंसेस आपको पता है रेगुलेटरी बॉडीज के अंदर सैलरी और अलाउंसेस जो है वो इनके बहुत अच्छे रहते हैं।
तो ये जो सारी चीजें हैं ये तो एक रेगुलेटरी बॉडीज में जो दूसरी जगह रहती है वो रहेगी। नेगेटिव के अंदर इसके अंदर एक चीज और है, वो एक तरीके से पॉजिटिव भी और नेगेटिव भी है। अब ये पर्सन टू पर्सन नेचर पे डिपेंड करता है कि आपका क्या है। इसके अंदर खास बात यह है कि आप ये मान के चलो कि आपकी 99% जो लाइफ का टेन्योर रहेगा आपका जॉब का, वो हैदराबाद के अंदर ही गुजरेगा पूरा का पूरा। तो ये एक तरीके से पॉजिटिव चीज भी है कि आपको पहले से फिक्स है कि मुझे इसी सिटी के अंदर रहना है। तो अगर कहीं उसका सिलेक्शन होता है तो वो हैदराबाद में जाके अपना खुद का घर भी ले सकता है, कुछ टाइम के बाद अपनी फैमिली सेटअप कर सकता है और उसके दिमाग में फिक्स रहेगा कि अब मेरे को यहाँ से ट्रांसफर नहीं लेना है, अगर उसको कंटिन्यू इसी ऑर्गेनाइजेशन के अंदर जॉब करनी है। नेगेटिव साइड इसका ये है कि अगर आप ये सोच रहे हो कि मैं उत्तर प्रदेश से हूँ या राजस्थान से हूँ, हरियाणा से हूँ, गुजरात से हूँ, और आप अगर ये सोच रहे हो कि मुझे होम स्टेट पोस्टिंग मिल जाए या होम टाउन के आसपास पोस्टिंग मिल जाए या नियर बाय जो होम स्टेट होते हैं वहाँ पोस्टिंग मिल जाए, तो अगर आपके मन में ऐसा है तो फिर इस जॉब के लिए अप्लाई मत करना, क्योंकि पहले से इसके अंदर फिक्स है कि इसके अंदर आपकी पोस्टिंग जो है वो हैदराबाद ही रहेगी। तो ये इसके पॉजिटिव और नेगेटिव मैंने आपको दोनों समझा है। बॉन्ड अमाउंट को लेके भी काफी सारे बच्चे बोल रहे हैं कि छह लाख कुछ का इनका बॉन्ड अमाउंट है। तो बॉन्ड अमाउंट में आपको एक चीज बताऊं कि अगर आप साल भर डेढ़ साल जॉब कर लेते हो तो उसके बाद आप पैसा इतना कमा लोगे कि आप बॉन्ड अमाउंट जो है वो आपका वहां पे आसानी से पे कर सकते हो। अब ये जरूर है कि आप एक तरीके से इसको नेगेटिव में ले सकते हो कि जो आपने अभी तक पैसा कमाया उसमें से आपके छह लाख रुपए जो है वो बॉन्ड अमाउंट में चल गए, लेकिन इनकी जो सैलरी और अलाउंसेज है वो काफी अच्छी पे करते हैं, तो आपकी मंथली सैलरी बहुत अच्छी बन जाती है। तो अगर किसी का साल भर बाद भी किसी दूसरी अच्छी जॉब में सिलेक्शन होता है, क्योंकि इसके बाद फिर या तो लोग यूपीएससी में जाते हैं या आरबीआई ग्रेड बी वगैरह में जाते हैं, दूसरी जॉब्स के अंदर बहुत कम जाते हैं। तो वहां पे अगर किसी का सिलेक्शन होता है तो उसको छह लाख भरने में भी गम नहीं होगा, क्योंकि उसको पता है कि मैं यहाँ से भी अच्छी जॉब में जा रहा हूँ और इतना पैसा मैं यहाँ पे कमा चुका हूँ। तो ये मेरे को इन शॉर्ट आपको वीडियो के अंदर समझाना था। अगर इसके अलावा आपको और कोई डाउट है तो नीचे कमेंट बॉक्स में टाइप करें और हमारी चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। आप लोग का बहुत बहुत धन्यवाद।